तौबा तुम्हारे ये इशारे। साहब एक साल से कोई इशारा नहीं हुआ, तो ये इशारे क्या थे?
देखिए तहत, लेकिन लेकिन
आंखों ही आंखों में तौबा तुम्हारे ही इशारे। The activist में आपका स्वागत है और मैं हूं हमजा। देखिए एक तस्वीर जो बड़े दिनों से वायरल हो रही है, दो तीन दिन हो गए, मांझी जी की iftar party में मांझी जी की iftar party में nitish kumar आते हैं और चिराग को इशारा करके बुलाते हैं। हमारे साथ चिराग के पार्टी के प्रवक्ता राजेश भट्ट जी हैं। तौबा तुम्हारे ये इशारे।
नहीं, इसको अन्य कोई इशारा ना कहा जाए। उन्होंने
अरे साहब एक साल से कोई इशारा नहीं हुआ।
देखिए देखिए मुख्यमंत्री जी के परिवार से और हमारे पार्टी के संस्थापक दिवंगत नेता स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का जो संबंध रहा है वो अंतरंग रहा है, अनन्य रहा है।
हम्म बट अभी जो संबंध है थोड़े कड़वे थे ना,
और और व्यक्तिगत संबंध कह लें तो कहीं कड़वे नहीं है। सरकार की गलत नीतियों का विरोध करना हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष का एक मकसद रहता है कि सरकार जहां गलत कर रही है उन चीज़ों को उजागर करें। जनहित में हमेशा वो सवाल के लिए मुखर रहते हैं और उनका वो स्वभाव है और उनका राजनीतिक दायित्व भी है जो करना चाहिए एक राजनीतिक धर्मिता के तहत।
तो ये इशारे क्या थे?
लेकिन लेकिन परिवार से जो उन्हें संस्कार मिला है, पिता द्वारा जो संस्कार उन्हें प्राप्त हुआ है, तो निश्चित तौर पे वो सभी बड़े जनों का आदर करते हैं, चाहे आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी हों, चाहे nitish kumar जी हों।
आंखों ही आंखों में।
जब भी मिलते हैं आपस में तो उन्हों उनसे पैर छूकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। तो उन्होंने इफ्तार के वक्त भी वही किया जो उनसे अपेक्षा की जाती है। chirag paswan जी एक सांस्कारिक पुत्र भी हैं और एक ऐसे राजनीतिक विरासत के परिवार से हैं कि पिता की मजबूत विरासत उन, उन्हों, उन्हें प्राप्त है और एक मजबूत संस्कार के साथ। तो कभी भी वो अपने राजनीतिक पिता के समकक्ष जनों से जब मिलते हैं,
चलिए ठीक है, आप बहुत लंबा चौड़ा ले जा रहे हैं, अब सीधा आते हैं। अब चलिए वो तो हो गया इशारे इशारे। दूसरी चीज देखने को मिली, मुकेश सहनी chirag paswan एक ही गाड़ी से निकला होगा ही आपको।
नहीं नहीं श्योर, हम इसको स्वीकार करते हैं कि एक गाड़ी में उन्होंने आ, कुछ दूर तक यात्रा तय की है उस दिन, और वो कांग्रेस के कार्यालय तक चिराग जी और माननीय पूर्व मुख्यमंत्री, इसको खिचड़ी कह लें या क्या, अरे व्यक्तिगत तौर पे व्यक्तिगत व्यक्तिगत तौर पे मुलाकात का आप लोग एक अल, अलग अलग अर्थ अलग अर्थ लगाते हैं, लेकिन व्यक्तिगत तौर पे ये मुलाकात हमेशा सुखद होती है।
हाँ हाँ, कुछ खिचड़ी पकड़ा है, दो दो युवा साथ आ रहे हैं ना। अच्छा साहब वहां मुलाकात होता है तो ठीक है, गाड़ी एक ही गाड़ी से जाना,
जब मिलते हैं लोग तो कुछ बात करते हैं।
दो युवा साथ आ रहे हैं ना।
निश्चित तौर पे युवा युवा एक शक्ति है, कोई भी परिवर्तन युवाओं से ही होता है।
हाँ,
तो
तो दो हज़ार चौबीस से पहले युवा युवा नजर आएंगे
ये ये एक मुलाकात है, इत्तेफाक है कि दोनों साथ मिले।
और इत्तेफाक में बात बन रही है
बात तो होती ही है और बात तो सब लोगों से होती रहती है।
जी,
हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष तो ओपन माइंड के आदमी हैं, एक ब्रॉड मेंटल ब्रॉड मेंटेलिटी रखते हैं।
रास्ता खुला हुआ है।
और देखिए उनकी चिंता आम जनों की चिंता है, बिहार की चिंता है, बिहार के बारह करोड़ वासियों की चिंता है। बिहार में जो कुव्यवस्था फैली हुई है, सरकार की गलत नीतियों के कारण जो बेरोजगारी का आलम है, जो अशिक्षा का आलम है, आप देख रहे होंगे नीति आयोग की रिपोर्ट में बिहार पूरी तरह से फिसड्डी राज्य साबित हो गया है। बिहार में चारों तरफ त्राहिमाम है, किसान त्राहिमाम है। आज मजदूर दिवस पे मजदूरों की उन्होंने चिंता कैसे जाहिर की है एक निजी कार्यक्रम में पार्टी द्वारा जो आयोजित था, आप देख रहे होंगे। तो निश्चित तौर पे बिहार वासियों के लिए और उनके लिए उनकी चिंता जो है वाजिब है और वो चिंतित रहते हैं।
चलिए, चिंतित रहते हैं मगर तौबा तुम्हारे ही इशारे, वही हो रहा था इफ्तार दावत में। उसके बाद मुकेश सहनी और चिराग का एक साथ निकलना, एक गाड़ी में निकलना, ये तो कहीं ना कहीं दोनों पार्टी के लोग मान रहे हैं कि युवा है तो साथ तो आ सकते हैं। आपको क्या लगता है? नीचे अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें। जुड़े रहे हमारे साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।